नमस्कार दोस्तों, आइए सुनते हैं हरिशंकर परसाई की लिखी कुछ कहानियाँ। चूहा और मैं। ये कहानी स्टाइनबेक के लघु उपन्यास ऑफ़ माइस एंड मेन से अलग है। चाहता तो लेख का शीर्षक मैं और चूहा रख सकता था, पर मेरा अहंकार इस चूहे ने नीचे कर दिया है। जो मैं नहीं कर सकता, वह मेरे घर का चूहा कर लेता है। जो इस देश का सामान्य आदमी नहीं कर पाता, वह इस चूहे ने मेरे साथ करके बता दिया। इस घर में एक मोटा चूहा है। जब छोटे भाई की पत्नी थी, तब घर में खाना बनता था। इस बीच पारिवारिक दुर्घटनाओं, बहनोई की मृत्यु आदि के कारण हम लोग बाहर रहे। इस चूहे ने अपना ये अधिकार मान लिया था कि मुझे खाने को इसी घर में मिलेगा। ऐसा अधिकार आदमी भी अभी तक नहीं मान पाया, चूहे ने मान लिया है। लगभग 45 दिन घर बंद रहा। मैं जब अकेला लौटा, घर खोला तो देखा कि चूहे ने काफ़ी क्रॉकरी फर्श पर गिराकर फोड़ डाली है। वह खाने की तलाश में भड़बड़ाता होगा, क्रॉकरी और डब्बों में खाना तलाशता होगा। उसे खाना नहीं मिलता होगा तो वह पड़ोस में कहीं कुछ खा लेता होगा और ज़िंदा रहता होगा। पर घर उसने नहीं छोड़ा, उसने इसी घर को अपना घर मान लिया था। जब मैं घर में घुसा, बिजली जलाई तो मैंने देखा कि वह खुशी से चहकता हुआ यहाँ से वहाँ दौड़ रहा है। वह शायद समझ गया कि अब इस घर में खाना बनेगा, डब्बे खुलेंगे और उसकी खुराक उसे मिलेगी। दिन भर वह आनंद से सारे घर में घूमता रहा। मैं देख रहा था, उसके उल्लास से मुझे अच्छा ही लगा। पर घर में खाना बनना शुरू नहीं हुआ। मैं अकेला था। बहन के यहाँ जो पास में ही रहती है, दोपहर को भोजन कर लेता। रात को देर से खाता हूँ तो बहन डिब्बा भेज देती रही। खाकर मैं डब्बा बंद करके रख देता। चूहा राम निराश हो रहे थे। सोचते होंगे, ये कैसा घर है? आदमी आ गया है, रोशनी भी है, पर खाना नहीं बनता। खाना बनता तो कुछ बिखरे दाने या रोटी के टुकड़े उसे मिल जाते। मुझे एक नया अनुभव हुआ। रात को चूहा बार बार आता और सिर की तरफ़ मच्छरदानी पर चढ़कर कुलबुलाता। रात में कई बार मेरी नींद टूटती, मैं उसे भगाता, पर थोड़ी देर बाद वह फिर आ जाता और मेरे सिर के पास हलचल करने लगता।
वह भूखा था, मगर उसे सिर और पाँव की समझ कैसे आई? वह मेरे पाँव की तरफ़ गड़बड़ नहीं करता था, सीधे सर की तरफ़ आता और हलचल करने लगता। इसे मारूं और ये किसी अलमारी के नीचे मर गया तो सड़ेगा और सारा घर दुर्गंध से भर जाएगा। फिर भारी अलमारी हटाकर इसे निकालना पड़ेगा। चूहा दिन भर भड़बड़ाता और रात को मुझे तंग करता। मुझे नींद आती, मगर चूहा राम फिर मेरे सिर के पास भड़बड़ाने लगते। आखिर एक दिन मुझे समझ में आया कि चूहे को खाना चाहिए। उसने इस घर को अपना घर मान लिया है। वह अपने अधिकारों के प्रति सचेत है। वह रात को मेरे सिरहाने आकर शायद ये कहता है, क्यों बे, तू आ गया है, भरपेट खा रहा है, मगर मैं भूखा मर रहा हूँ। मैं इस घर का सदस्य हूँ, मेरा भी हक है, मैं तेरी नींद हराम कर दूँगा। तब मैंने उसकी मांग पूरी करने की तरकीब निकाली। रात को मैंने भोजन का डब्बा खोला तो पापड़ के कुछ टुकड़े यहाँ वहाँ डाल दिए। चूहा कहीं से निकला और टुकड़ा उठाकर अलमारी के नीचे बैठकर खाने लगा। भोजन पूरा करने के बाद मैंने रोटी के कुछ टुकड़े फर्श पर बिखरा दिए। सुबह देखा कि वह सब खा गया है। एक दिन बहन ने चावल के पापड़ भेजे। मैंने तीन चार टुकड़े फर्श पर डाल दिए। चूहा आया, सूंघा और लौट गया। उसे चावल के पापड़ पसंद नहीं। मैं चूहे की पसंद से चमत्कृत रह गया। मैंने रोटी के कुछ टुकड़े डाल दिए। वह एक के बाद एक टुकड़ा लेकर जाने लगा। अब ये रोज़मर्रा का काम हो गया। मैं डब्बा खोलता तो चूहा निकलकर देखने लगता। मैं एक दो टुकड़े डाल देता, वह उठाकर ले जाता। पर इतने से उसकी भूख शांत नहीं होती थी। मैं भोजन करके रोटी के टुकड़े फर्श पर डाल देता, वह रात को उन्हें खा लेता और सो जाता। इधर मैं भी चैन की नींद सोता। चूहा मेरे सिर के पास गड़बड़ नहीं करता। फिर वह कहीं से अपने एक भाई को ले आया। कहा होगा, चल रे मेरे साथ उस घर में, मैंने उस रोटी वाले को तंग करके डरा के खाना निकलवा लिया है, चल दोनों खाएँगे। उसका बाप हमें खाने को देगा, वरना हम उसकी नींद हराम कर देंगे, हमारा हक है। अब दोनों चूहा राम मज़े में खा रहे हैं, मगर मैं सोचता हूँ, आदमी क्या चूहे से भी बदतर हो गया है? चूहा तो अपनी रोटी के हक के लिए मेरे सिर पर चढ़ जाता है, मेरी नींद हराम कर देता है। इस देश का आदमी कब चूहे की तरह आचरण करेगा?
प्रथम स्मगलर। लक्ष्मण मेघनाथ की शक्ति से घायल पड़े थे। हनुमान उनकी रक्षा के लिए हिमाचल प्रदेश से संजीवनी नामक दवा लेकर लौट रहे थे कि अयोध्या के नाके पर पकड़ लिए गए। पकड़ने वाले नाकेदार को हनुमान ने पीट कर लिटा दिया। राजधानी में हल्ला मच गया कि बड़ा बलशाली स्मगलर आया हुआ है, पूरा फोर्स भी उसका मुकाबला नहीं कर पा रही। आखिर भरत और शत्रुघ्न आए। हनुमान अपने आराध्य रामचंद्र के भाइयों को देखकर दब गए। शत्रुघ्न ने कहा, इन स्मगलरों के मारे नाक में दम है। भैया, आप तो संन्यास लेकर बैठ गए हैं, मुझे भुगतना पड़ रहा है। भरत ने हनुमान से पूछा, कहाँ से आ रहे हो? हनुमान, हिमाचल प्रदेश से। भरत, क्या है तुम्हारे पास? सोने के बिस्किट, गांजा, अफीम? हनुमान, दवा है। शत्रुघ्न ने कहा अच्छा दवाइयों की स्मगलिंग चल रही है, निकालो, कहाँ है? हनुमान जी ने संजीवनी निकालकर रख दी और कहा, मुझे आपके बड़े भाई रामचंद्र ने इस दवा को लेने के लिए भेजा था। शत्रुघ्न ने भरत की तरफ़ देखा, बोले, बड़े भैया ये क्या करने लगे हैं? स्मगलिंग में लग गए हैं। पैसे की तंगी थी तो हमसे मंगा लेते, स्मगलिंग के धंधे में क्यों फंसते हैं? इससे बड़ी बदनामी होती है। भरत ने हनुमान से पूछा, ये दवा कहाँ ले जा रहे थे? कहाँ बेचोगे इसे? हनुमान ने कहा, लंका ले जा रहा था। भरत ने कहा अच्छा वहाँ उत्तर भारत का स्मगल किया हुआ माल बिकता है, कौन खरीदते हैं, रावण के लोग? हनुमान ने कहा, ये दवा तो मैं राम के लिए ही ले जा रहा था। बात ये है कि आपके भाई लक्ष्मण घायल पड़े हैं, वे मरणासन्न हैं, इस दवा के बिना वे बच नहीं सकते। भरत और शत्रुघ्न ने एक दूसरे की तरफ़ देखा। तब तक रजिस्टर में स्मगलिंग का मामला दर्ज हो चुका था। शत्रुघ्न ने कहा, भरत भैया, आप ज्ञानी हैं, इस मामले में नीति क्या कहती है, शासन का क्या कर्तव्य है? भरत ने कहा, स्मगलिंग तो अनैतिक है, पर स्मगल किए हुए सामान से अपना या अपने भाई भतीजों का फ़ायदा होता है तो ये काम नैतिक हो जाता है। जाओ हनुमान, ले जाओ दवा। मुंशी से कहा, रजिस्टर का पन्ना फाड़ दो। खेती। सरकार ने घोषणा की कि हम अधिक अन्न पैदा करेंगे और साल भर में आत्मनिर्भर हो जाएँगे। दूसरे दिन कागज़ के कारखानों को 10 लाख एकड़ कागज़ का ऑर्डर दे दिया गया। जब कागज़ आ गया तो उसकी फाइलें बना दी गईं। प्रधानमंत्री के सचिवालय से फ़ाइल खाद्य विभाग को भेजी गई। खाद्य विभाग ने उस पर लिख दिया कि इस फ़ाइल से कितना अनाज पैदा होना है और उसे अर्थ विभाग को भेज दिया।
अर्थ विभाग में फ़ाइल के साथ नोट नत्थी किए गए और उसे कृषि विभाग को भेज दिया गया। बिजली विभाग ने उसमें बिजली लगाई और उसे सिंचाई विभाग को भेज दिया गया। सिंचाई विभाग में फ़ाइल पर पानी डाला गया। अब वह फ़ाइल गृह विभाग को भेज दी गई। गृह विभाग ने उसे एक सिपाही को सौंपा और पुलिस की निगरानी में वह फ़ाइल राजधानी से लेकर तहसील तक के दफ्तरों में ले जाई गई। हर दफ्तर में फ़ाइल की आरती करके उसे दूसरे दफ्तर में भेज दिया जाता। जब फ़ाइल सब दफ्तर घूम चुकी, तब उसे पकी जानकर फ़ूड कॉरपोरेशन के दफ्तर में भेज दिया गया और उस पर लिख दिया गया कि इसकी फ़सल काट ली जाए। इस तरह दस लाख एकड़ कागज़ की फाइलों की फ़सल पककर फ़ूड कॉरपोरेशन के पास पहुँच गई। एक दिन एक किसान सरकार से मिला और उसने कहा, हुजूर, हम किसानों को आप ज़मीन, पानी और बीज दिला दीजिए और अपने अफसरों से हमारी रक्षा कर लीजिए तो हम देश के लिए पूरा अनाज पैदा कर देंगे। सरकारी प्रवक्ता ने जवाब दिया, अन्न की पैदावार के लिए किसान की अब कोई ज़रूरत नहीं है, हम दस लाख एकड़ कागज़ पर अन्न पैदा कर रहे हैं। कुछ दिनों बाद सरकार ने बयान दिया, इस साल तो संभव नहीं हो सका, पर आगामी साल हम ज़रूर खाद्य में आत्मनिर्भर हो जाएँगे। और उसी दिन 20 लाख एकड़ कागज़ का ऑर्डर और दे दिया गया। अश्लील पुस्तकें। शहर में ऐसा शोर था कि अश्लील साहित्य का बहुत प्रचार हो रहा है। अखबारों में समाचार और नागरिकों के पत्र छपते कि सड़कों के किनारे खुले आम अश्लील पुस्तकें बिक रही हैं। दस बारह उत्साही समाज सुधारक युवकों ने टोली बनाई और तय किया कि जहाँ भी मिलेगा हम ऐसे साहित्य को छीन लेंगे और उसकी सार्वजनिक होली जलाएँगे। उन्होंने एक दुकान पर छापा मारकर बीस पच्चीस अश्लील पुस्तकें हाथों में ले ली। हर एक के पास दो या तीन किताबें थीं। मुखिया ने कहा, आज तो देर हो गई, कल शाम को अखबार में सूचना देकर परसों किसी सार्वजनिक स्थान में इन्हें जलाएँगे। प्रचार करने से दूसरे लोगों पर भी असर पड़ेगा। कल शाम को सब मेरे घर पर मिलो। पुस्तकें मैं इकट्ठी अभी घर नहीं ले जा सकता। बीस पच्चीस हैं। पिताजी और चाचा जी हैं। देख लेंगे तो आफत हो जाएगी। ये दो तीन किताबें तुम लोग छिपाकर घर ले जाओ, कल शाम को ले आना। दूसरे दिन शाम को सब मिले, पर कोई किताब नहीं लाया था। मुखिया ने कहा, किताबें दो तो मैं इस बोरे में छिपाकर रख दूँ, फिर कल जलाने की जगह बोरे ले चलेंगे। किताबें कोई नहीं लाया था। एक ने कहा कल नहीं, परसों जलाना, पढ़ तो लें। दूसरे ने कहा, अभी हम पढ़ रहे हैं, अब तो किताबें जब्त कर ही ली हैं।
उस दिन जलाने का कार्यक्रम नहीं बन सका। तीसरे दिन फिर किताबें लेकर मिलने का तय हुआ। तीसरे दिन भी कोई किताब नहीं लाया। एक ने कहा, अरे यार, फादर के हाथों किताब पड़ गई, वे पढ़ रहे हैं। दूसरे ने कहा, भाभी उठाकर ले गई, बोली कि दो तीन दिनों में पढ़कर वापस कर दूँगी। चौथे ने कहा, अरे पड़ोस की चाची मेरी गैर हाजिरी में उठा ले गई, पढ़ लें तो दो तीन दिन में जला देंगे। अश्लील पुस्तकें कभी नहीं जलाई गईं, वे अब अधिक व्यवस्थित ढंग से पढ़ी जा रही हैं। रोटी। प्रजातंत्र के राजा ने जहांगीर की तरह अपने महल के सामने एक जंजीर लटका रखी थी। घोषणा करवा दी थी कि जिसे फरियाद करना हो वह जंजीर खींचे, राजा साहब खुद फरियाद सुनेंगे। एक दिन अत्यंत दुबला कमज़ोर आदमी लड़खड़ाता वहाँ आया और उसने निर्बल हाथों से जंजीर खींची। प्रजातंत्र का राजा तुरंत महल की बालकनी पर आया और बोला, फरियादी, क्या चाहते हो? फरियादी बोला, राजा, तेरे राज में हम भूखे मर रहे हैं, हमें अन्न का दाना नहीं मिलता, मुझे रोटी चाहिए, मैंने कई दिनों से अन्न नहीं खाया, मैं रोटी मांगने आया हूँ। राजा ने बड़ी सहानुभूति से कहा, भाई, तेरे दुख से मेरा हृदय द्रवित हो गया है, मैं तेरी रोटी की समस्या पर आज ही एक उपसमिति बिठाता हूँ, पर तुझसे मेरी एक प्रार्थना है, उपसमिति की रिपोर्ट प्रकाशित होने से पहले तू मरना मत। श्रोताओं, अभी आप सुन रहे थे हरिशंकर परसाई के लिखे कुछ व्यंग्य। उम्मीद है ये कहानियाँ आपको पसंद आ रही होंगी। मेरे चैनल पर आने के लिए धन्यवाद। मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, वीडियोस को लाइक करें और आपसे जल्द ही मुलाकात होगी।